सामुलेकुम वियर्स जैसा के आप सब लोग थाम नीर्स में तो देख चुके होंगे कि आज की वीडियो किस चीज से रिलेटेट है और किस टॉपिक से रिलेटेट है तो जी हाँ पूर्ड आफ सेकेंडरी एजुकेशन बिसिकली एससे पार्ट टू और मेट्रिक तो यहाँ पर मैंने कुछ मॉडल कुस्टिन पेपर से कुस्टिन्स लिए हैं तो पूर टू फाइफ हैं फिजिक्स के तो वो मैं आज सॉल्फ कर रही हूं तो आप थमने इसमें भी चैकाउट कर सकते हैं कि वो कौन कौन से कुस्ट सॉल्फ करने से पहले मैं यह बताती चालूं कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर तीजे और इसके लावा वीडियो भी शेयर करें और अगर आप फिजिक्स रिडेटेट मैट्रिक एससे पार्ट टू में टैरिविशन सेखना चात और जिए और इसके प्रसके चैप्टर में रिविशन आती हैं तो बिने टाइम बागारें हम मुझे नुबर वन स्टाट करते हैं तो मुझे नुबर वन इस मॉडिवेड पेपर ने में है तो वो हम read out करते हैं और फिर हम इसको solve करते हैं सबसे पहले जो question है वो है a body starting from rest requires a velocity of 10 meter per second in 5 second ठीक है calculate acceleration and number B the distance covered by the body in 5 second तो सबसे पहले हमें solve करने का तरीका यह होता है कि हम data बनाते हैं data में जो हमें चीज़े given होती है हम वो चीज़े लिखते हैं यह एक standard तरीका है कि हम data बनाएंगे और फिर यहां पर लिखेंगे कि given क्या क्या है तो start करते हैं हम अब values को लिखने के लिए तो a body starting from a rest requires a velocity of 10 meters per second तो जब एक body start होई rest से तो उसके जो initial velocity होगी जो के v i से हम लिखते हैं तो initial velocity उसकी होगी 0 meter per second जबके हम बात करते हैं final velocity की तो final velocity यहां पर क्या होगी जब rest से एक body start होई तो initial velocity 0 होगी जबके यह वारी जो velocity है वो rest के पाद है तो यहां पर 10 meter per second जो है वो final velocity consider करेंगे उसके लावा जो है in 5 seconds तो seconds किसका unit होता है सबको पता है कि time का unit seconds है तो यहां पर हम time देलेंगे time है 5 seconds तो यहां पर हमें कितनी चीज़े गिवन है initial velocity, final velocity और time three मतलब हमें चीज़े given है और हमें required क्या क्या करना है इस तरीके से हमने required करा यह एक दोबारा पताती चलों कि standard तरीका और बहुत अच्छा तरीका है जो हमने अपने teacher से सीखा था तो यहां पर required में हमें सबसे पहले चीज़ क्या करनी है calculate acceleration तो acceleration number one हमें चीज़ find out करनी है और number second हमें है क्या मालू कर रहा है the distance covered by the body in five seconds जिसको हम donate करेंगे ऐस से तो अब हमें यह दो चीज़े find out करनी है दीके तो हम कौनसा formula यहां पर लगा सकते हैं हम जो है boom distance के लिए हम third equation of motion use करेंगे ठीक है distance मालू करने के लिए जबके हमें acceleration मालू करने के लिए हम कौनसा equation of motion use हर सकते हैं हम first equation of motion यहां पर use कर सकते हैं तो जड़ी अब इसकी बार जाती है solution की solution में आप formula सबसे पहरे देंगे तो यहाँ पर मैं use कर रही हूँ vf is equal to v i plus d t आप यहाँ पर हूँ लिख भी सकते हैं मतब यहाँ पर use कर जाकते हैं कि using first equation of motion इस तरह किसे आप अपनी language में यहाँ पर लिख सकते हैं first equation of motion लेकिन वो थोड़े सा method बढ़ा हो जाएगा लेकिन यह आपकी अपनी choice से अगर आप direct solve करना चाहें तो कर सकते हैं तो vf is equal to v i plus 80 लेकिन हमें find out क्या करना है acceleration तो हम यहाँ पर acceleration को जब हम find out करेंगे तो vf minus v i हो जाएगा और time जो है हमारे पस upon में रहेगा तो acceleration vf क्या है vf दोपारा आप देखते चलें कि 10 है यहाँ पर 10 given है वैसे मुझे याद भी है क्योंकि initial velocity हमारी 0 है ठीक है 10 minus 0 और time हमारे पस क्या है 5 second है तो 10 में से जब हम minus करेंगे 0 तो 10 ही आएगा और upon 5 5 वन जा 5, 5 तू से 10 तो हमारे पस acceleration क्या आ गई acceleration is equal to 2 unit क्या होता है हमेशा meter per second square याद रखेगा कि unit कभी भी miss नहीं करेगा unit के अपने marks होते है 0.5 और something तो unit हमेशा सबका याद रखेगा तो यहाँ पर acceleration का unit है meter per second square यहाँ यह हमने first part solve कर दिया है जो हमारे पस 2 meter per second square आ गया इसे ही लिखने की जरुएत नहीं है यह मैं सिर्फ आपको अभी बतारी हूँ इसका जो second part है वो है distance निकालने का तो यहाँ पर अब हम distance के लिए using third equation of motion तो आप सब लोग को याद होने चाहिए मिलकुल seconds में S is equal to VF square minus VI square जी हाँ अब हम इसमें से अगर S find out करते हैं तो हमारे पस क्या होगा कि S ऐसे ही रहेगा VF square minus VI square upon 2A जो है वो यहाँ पर अपनी position change करके नीचे आ जाएगा तो यहाँ पर अब हम value put कर देते हैं VF VF की value है मैं बस 10 square और minus VI सबको मालूम है कि 0 square और फिर 2 और acceleration यहाँ पर सबको बताए कि क्या है acceleration यहाँ पर हमारे पस 2 आ गई 10 का square means 100 0 का square means 0 तो यहाँ पर मैं कुछ पर नहीं लिखने हूँ 2 2 सा 4 ठेक है अब यहाँ पर हम दोनों को जब divide करते हैं तो हमारे पस क्या answer आता है यह हाँ आता है दोनों को जब हम divide करेंगे तो आप divide करके देख लेगा 25 distance का unit क्या होता है meter तो hence this sorry no hence this equation नहीं hence this formula is solved this numerical is solved sorry hence this numerical so यहाँ पर आप लिख सकते है answer यह था सबसे पहला question अब हम चलते हैं दूसरे question की तरफ तो चलिए start करते हैं question number two तो यहाँ पर question number two है calculate the length of a second pendulum यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर सिर्फ यहाँ पर सिर्फ करेंगे तो आप बस सॉल्फ करना शुरू कर दिया करें जादा question पर फोकस भी करें लेकिन बस आप शुरू हो जाए करें तो calculate the length of a second pendulum अच्छा जी सबस्क्राइब मैं आपको बताती चलू कि हमारे पास जो एक टर्न होता है एक पैंडियोरम का second pendulum एक simple pendulum है तो जो एक turn होता है वो two second के बराबर होता है ठीक है तो यहाँ पर basically यहाँ पर आपने time ले लिया क्योंकि हमें length मालू करनी है second pendulum की तो हमने two second जो है वो एक turn जो है वो बराबर होता है तो हमने time two second ले लिया है gravity की value देवी है यहाँ पर ठीक है gravity की value क्या है 9.8 meter per second square अब पाई की value हमें पता होता है पाई की value जो है वो I think three point one four two होती है और शायद twenty two point seven होती है I think so कि मैं clear हूँ या नहीं क्योंकि मैंने भी देखा नहीं है मुझे लग रहा है कि यह यह है तो हम पता सकते है comments में कि मैं doubt है मुझे तो यह divide करना पड़ेगा बाकी सब 22 by seven और जब यह होती है पाई की value उसको divide करते तो फिर three point one four two होता है ठीक है खेर इससे हमारा इतना ज्यादा को नहीं है यह value confirm है ठीक है मैं बता रही ठीक है यह value confirmed time हो गया है gravity है और यहां पर पाई है जबके हमें मालूम क्या करना है simple आप दुबारा में बता जाते हूं calculate the length of a second बेंगे हमें तो यहां पर हम required show करेंगे मतलब required लेंथ हम मालूम करेंगे तो simple अब आप नहीं यहां पर formula लिया formula आपने heading लगाई यहां पर t is equal to two pi squared l upon g यह हम formula यूज़ करें रहे हैं length of second pendulum की मालूम करने के लिए ठीक है अब यहां पर हम solution पर आते हैं solution पर आने के लिए हमने दुबारा यह formula राइट करा अब वैसे करते हैं आप चाहें तो नहीं करें अगर practice कर रहे हैं तो लेकिन जब आप solve paper दे रहे हों तो आप जरूर रखेगा क्योंकि paper में एक चीज जो है step by step हो तो अच्छे रखती है ठीक है टी is equal to हमने ना क्या कर दिना है कि सबसे पहले अभी हम value port नहीं कर रहे हैं अभी हमने इस को हटाना है इस square root को हटाना है यह जो है ना square root कहलाता है और इसको आप जब भी हटाएंगे ना चाहे वो mathematics हो या physics हो आप square root को हटाने के लिए square कहीं इस्तमाल करते हैं ठीक है बाल समय में आ रही है square को खत्म करने के लिए हम square कहीं इस्तमाल करेंगे ठीक है लो means यह जब भी square root को खत्म करना हो तो हम square use करेंगे तो फिर डोनों cancel हो जाएंगे तो use कर रहे हैं हम squaring both sides क्या होगा कि जब हम T पे भी square कर देंगे ठीक है और टू पाइ एल अपॉन जी सब पे square कर देंगे तो अब यहां क्या ज़रूरी है कि मैं पहले इस step में भी लिखूं कि इन सब पे square हो रहे तो क्या मैं direct डायरेक्ट नहीं कर सकती तो I am going for the direct ना तो टू पे square लगीगा तो क्या होगा फोर जब पाइ पे square लग जाएगा आप suppose करने के यहां पे square हो गया इस step में कर लें वैसे अगले step में कर लेगा तो जादा बहतर है मैं यहां पे कर लेती हूं ताकि आप लोग को समझा जाए यह समझे का कि एक अलग step है टी square is equal to two four pi per square अब जब L upon G पे square के आ नहीं सकता क्योंकि यह square इस square को इसने cancel कर दिया तो हमारे पस L upon G बलकुल ऐसे design गे अब T पर square है तो time यहां पर two है as you can see ठीक है तो time यहां पर two है two square is equal to four और यहां पर pipe square है ठीक है three point one four two है और यहाँ three point one four भी ले सकते हैं point के बाद जो है आपको दो value necessary लेनी होती है आप तीन लें आपके मर्जियं चार लें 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 दो आपको necessary लेनी होती है तो हमने इस पर square करा L, L का क्या होगा L तो हमें पता ही नहीं है तो क्योंके length नहीं पता है हमें कि क्या है और हमें find out करनी है ठीक है छोड़ें 9.8 हमें gravity पता है अब यह कैसे solve होगा आगे तो गोर से समझेगा गोर से समझेगा कि यहां पर हमने क्या किया है L is equal to हमने यहां पर 2 का जो है वो square है 4 जिसको हमने जो है वो 9.8 से multiply करती है ठीक है 2 का square 4 यहां पर लिया है और इसको यहां पर 9.8 से multiply करती है अब बचा क्या 4 ठीक है 4 आ गया अब multiply by 3.142 कि 3.14 अब याद ऐसी है वह जो कि 3.142 ही जो है वो मुह से निकलता है तो अब 3.142 का square ले ले लिए या 3.14 का square ले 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 तो अब scientific calculator यूज़ करके जब आप square लेंगे तो यहां पर मैं calculator यूज़ नहीं कर रही हूं मैं पस value लिखी है तो मैं वही value write down करूंगी तो आप लोग जो है वो calculator यूज़ कर लेगा scientific calculator ताकि आपको proper समझ में आए तो 4 multiply by 9.8 4 multiply by 3.142 square तो अब यहां पर 24 cancel अब क्या length is equal to 9.8 divided by 9.85 तो अगेन आप लोग जो है वो यहां calculator से सारी चीज़े confirm कर लेगा सब calculations मैं नहीं कर रही मेरे पास write down होई विए कुछ लोग को problem होती है कि भाई यह answer आ रहा है लेकिन one क्यों लिखा वा है तो यह बहुत ही common से चीज़ है और शायद सब कोई मालूम हो लेकिन अगर नहीं पता हो तो यहां पर मैं आपको बता दूँ कि जब भी हमारे पास एक rule होता है आप लोगों ने याद रखा और नह रखा हो या कुछ लोगों ने रखा हो तो good है उनको जो point होता है हमारे पास यह एक rule है round off का जी हां point के बाद अगर हमारी value 5 से कम होती है तो हम value वैसे ही रहने देते हैं जैसे पहली है हम कुछ नहीं करते हैं अब point के बाद value 5 से greater है point के बाद तो हम उस value में plus जो है वो one कर देते हैं एक point का इजाफा कर देते हैं ठीक है like जैसे कि हमारे पास value है point seven eight तो यह round off होकर क्या हो गई हमारे पास one digit का इजाफा हो गया ठीक है है अब मैं यहाँ पर बताती चलूँ वीटियो बहुत जादा बड़ी नौजाए इसलिए मैं यह पर बताती चलते हूँ कि यह five से greater है ठीक है तो यह क्या हो गई कि खुदबाख होती इसमें one plus हो गया ठीक है तो यहाँ पर one meter हो गया है ठीक है ठीक है यहाँ पर एक हमने जहना plus कर दिया क्योंकि यह five से जादा था तो हमने एक डिजिट बढ़ा दिया तो one meter हो गया अगर आपको फिर भी समंद में नहीं आए तो यहाँ पर बतातूं कि जैसे कुछ लोग कहते हैं कि भाई हमारी percentage आई है 76.779 में या 10 में तो कुछ यह आई है percentage हमारी तो लेकिन कुछ खहते हैं कि नहीं 76 तो नहीं होई राउंड आफ होकर 77 हो गई क्योंकि यह वाला जो डिजिट था वो five से जादा था तो इसलिए फाइदा यह हुआ कि एक हमने यहाँ पर प्लास कर दिया तो वो 77 हो गया ठीक है इसी तरीके से कुछ लोग कहते हैं कि हमारी 82.34 है तो हमारी 83 हो गई तो ऐसा कभी भी नहीं होगा क्योंकि यह वाला डिजिट पॉइंट के बाद five से कम है तो उनकी 82 ही रहेगी अलबता अगर 82.63 है तो यहाँ पर उनकी 83 बन जाएग क्योंकि यह five से जादा है तो समझ में आया पॉइंट के बाद अगर five से कम होगा तो कुछ नहीं होगा अगर five से जादा है तो फिर आप एक टिजिट पढ़ा सकते हैं तो यहाँ पर यह answer हो गया है अब हम third question की तरफ जोहरा चलता है तो यह है question number three जिसको हम solve करने वाले हैं लेकिन solve करने से पहले मैं यह बताती चारूं कि अगर आपको जो है वो numerical समंझ में आ गए है question number one और question number two के तो जड़ी से जाके जो है ना वो subscribe भी करें और share भी करें तो फिर हम question number three भी start करेंगे लेकिन अगर question number three पर ये वीडियो रोग गई है तो आप description box में जाकर link चेक कर लेगा या अगर question four यहां पर नहीं मिलता है तो वो मैं link दे दूँगी तो उसमे question number four और five मिल जाएगा क्योंकि time का भी issue है तो maybe के यहां पर ये वीडियो रोग जाए तो इससे पहले के वीडियो रोके ह हम question number three की तरफ चलते हैं जिसमें हमने data given ठीक है यह सब आप देख लेगा given में जो है वो आप रीट करें बहुत easy है तो potential difference applies to the terminals of affordable radios 9.0 volts है हम यहां पर एक चीज़ देख चुकी है 9.0 volts अब 9.0 volts है तो हमारे पल्स वी आचुका है ठीक है find the resistance of the radio if a current of 25MA current क्या कह रहा है कि current है वो 25MA है i is equal to 25MA और find the resistance और हमें मालूं करना है या आप हमने required कर देंगा है तो आप उपर भी लिख लेए अगर आप का दिल नहीं चाहरा है कि आप required कर सेक्शन में आए क्योंकि बहुत सारे लोग सब कुछ mix करके भी लिख सकते हैं यह उनकी अपनी मर्जी है बट इससे आपको बात में solve करते वासानी रही है कि हमें इतनी चीज़े मालूं करनी है आला कि एक है तो problem नहीं है लेकिन बहुत सा हमें resistance बालूं करना है जिसको हम R से donate करते हैं अब यहां पर problem पता है क्या है problem यह है कि current का unit आप सब को पता है current आई से donate होता है और उसका unit क्या होता है unit आप लोग प्लीस याद कर लेगा अगर आप लोग को पेपर देने जाना है तो यह आप लोग थोड़े सा आगी लेविल पर आ गए हैं तो आदा chapters बढ़ रहे हैं तो अब लोग unit याद कर लेगा current का unit आप होता है अब यहाँ पर क्या हो गया कि यह unit 25 में है तो अब हम इसको चेंज करेंगे इसको एमपेर में चेंज करने के लिए हम इसको 10-3 से multiply कर देंगे तो जब यह 10-3 से multiply हो जाएगा तो खुद बखुदी यह एमपेर में आ जाएगा तो current आमारे पर 25 इसको 10-3 एमपेर तो यहाँ पर सब को पता है बहुत common जो है यह solution है V is equal to IR यह बहुत चुटे चुटे से formula होते हैं ठीक है यह और यह याद रहते हैं अगर आप इने पकर आपको यह बहुत अच्छा याद कर लेना तो आपको यह more than 10-11 यह याद रहेंगे अगर आपने इसको बहुत अच्छा याद कर लिया और इसको तो याद भी करना चाहिए क्योंकि जब अभी metric है तो आगे college levels और इन सब में जितने भी MCQs होंगे उसमें यह बहुत काम आते हैं डिफेंट इंसिट्यूट्स में जब टैस देने हों MCQs के for the medical मतलब जो है MCAT और ECAT for the both ना तो यह सब चीज़ आपको वापस से पढ़नी पढ़ेंगी उस MCQs को attempt करनी के लिए फिर जाएंगे लोग को jinx में admission लेने तो जरूरी है कि आप जो है अभी इसको अच्छे तर करना है तो हम इसको अपनी मर्जी से अपनी मर्जी से नहीं खैर इसको यहां पर लाएंगे और वी अपॉन आई हमने इसकी पॉजिशन चेंज हर दी आइस एकुल टो वी की वैल्यू क्या है भाई वी के वैल्यू है 9.0 और आई की वैल्यू क्या है 25 है 25 इस तो 10 इस तो माइनस 3 तो यहां पर आपने क्या किया कि आई इसकी पॉजिशन उपर हो चुके है तो यह माइनस हट चुका है ठीक है तो अब यहां पर आप इस वैल्यू को डिवाइट करें मुल्टिप्लाय करें और फिर अपना आंसर चाहिना लेख लें रिजिस्टेंस इस एकुल तो 360 ओम्स ठीक है ओम्स होता है यह इसको आप याद रखेगा तो यह थ्री कॉस्टेंस से बाकी के कॉस्टेंस मैं नेक्स वीडियो में कवर करूंगी और आप जो है वो डिस्रिप्शन बॉक्स में लेंक देख लेगा मैं जरूर जो है वहां पे टाल तूंगी ठीक है और साथ मैं यह बताना चाहूँगगे कि यह बहुत यूनिट के हवाले से यूनिट बहुत इंपॉर्टंट होते हैग और कुछ यूनिट जो है आपकी यूज होते हैं जैसे कि डिस्टेंस है डिस्टेंस आपने देखा है कि चाप्टर व्यू पर है मीटर टाइम आपका बहुत so velocity आपकी वी आई है या वी एफ है या only वी है तो उसमें आपकों यूनिट होता है मीटर पर सेक्ड acceleration का मीटर पर सेक्ड gravity का भी वी दाई है यह सब आप जाईना और देख लेंगे في चैप्टर 2 में सारे लाइन से यूनिट जी वे हैं लेकिन यहाँ पर मैं बतारी थी कि इन चीजों का यूनिट जाना याद रख ले तो बहुत अच्छा होगा जैसे कि आपके पास करन्ट का यूनिट होता है एंपियर ठीक है डिजिस्टेंस का उम्स हो गया है और बहुत सारे जो है अभी अकर आप याद करें या आप जो है वो अपनी नोट बुक्स को देखें और चैप्टर टू को देखें तो आपको सारी जो है ना मुले से दिख जाएंगे बस बात यह थी कि यह जो में इन चीज उती है यह वो होती है और इनके एमसी क्यूज भी बनकर आते हैं ठेक है यह एक तो नमेरिकल में विकाम आते हैं गैम से क्यूज भी आ सकते हैं कि भाई कौन सा जो है वो यूनिट है और इनकी वेल्यूज भी कुछ वेल्यूज भी बहुत इंपोर्टन होती है जैसे पाई की होगे है 3.142 इस तरही किसे ग्रैविटी की 9.8 ह अच्छा सारे साथ इस स्पीड ऑफ लाइट पर देख लेगा स्पीड ओफ लाइट प्र जो है काफी इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करते हूं फिर मैं जो हूँ दो कुस्टिंस नेक्स वीडियो पर कवर करती हूं तो अलाहा अफेस एंड टेक नाहा व्यूज आप